अध्याय 28, सारा की भय की प्रतिध्वनि। Sarah Davis हमेशा पुरानी परित्यक्त इमारतों के रहस्य की ओर आकर्षित हुई थी, इसलिए जब वह जंगल के भीतर गहरे में छिपी एक भयानक हवेली से टकरा गई, तो वह इसके सड़ते हुए हॉल का पता लगाने की इच्छा का विरोध नहीं कर सकी। वह बहुत कम जानती थी। हवेली में रहस्य उतने गहरे थे जितना वह कभी सोच भी नहीं सकती थी। अध्याय एक, हवेली का भव्य प्रवेश द्वार। जैसे ही सारा ने हवेली के भव्य प्रवेश द्वार से कदम रखा, उसने महसूस किया कि उसकी रीढ़ की हड्डी से ठंडक बह रही है। हवा धूल और सड़न की खुशबू से भरी हुई थी और एक समय का भव्य साज सज्जा बर्बाद हो गया था, लेकिन सारा ने जोर दिया, उसकी जिज्ञासा उस पर हावी हो गई। प्रवेश कक्ष उसके सामने फैला हुआ था। इसकी दीवारें फीकी टेपेस्ट्री और रहते चित्रों से सजी हुई थी। सबसे पहले उसने उन्हें हवा की चाल के रूप में दूर कर दिया, लेकिन जैसे जैसे फुसफुसाहट तेज होती गई, सारा को एहसास हुआ कि वह अकेली नहीं थी। अध्याय दो, पागलपन की फुसफुसाहट। फुसफुसाहट के स्रोत को उजागर करने के लिए दृढ़ संकल्पित सारा ने हवेली की गहराई में प्रवेश किया। वह छिपे हुए मार्गों और गुप्त कक्षों पर ठोकर खाई, जिनमें से प्रत्येक पिछले से अधिक भयावह था, और उसके हर कदम के साथ फुसफुसाहट और तेज हो गई, जिससे उसका मन अकथनीय भयावहता की छवियों से भर गया। लेकिन यह वही था जो हवेली के केंद्र में था जिसने सारा को उसके मूल में हिला दिया। एक कमरा जो अंधेरे में डूबा हुआ था, इसकी दीवारें विचित्र चित्रों और रहस्यमय प्रतीकों से सजी हुई थी। जैसे ही सारा ने कमरे में कदम रखा, उसने छाया से उसे देख रही एक उपस्थिति महसूस की। इसकी दुष्ट दृष्टि उसकी रीढ़ की हड्डी को कांप रही थी। अध्याय तीन, बधिरता की प्रतिध्वनि। अचानक फुसफुसाहट बहरी हो गई, अन्य सभी आवाजें डूब गईं। सारा ने पीड़ा में अपने कान पकड़ लिए, लेकिन आवाजें उसके दिमाग में गूंजती रहीं, जिससे वह मौत और निराशा के दर्शन से पीड़ित थी। उस पागलपन से बचने के लिए बेताब, जिसने उसे खा जाने की धमकी दी थी, सारा हवेली से भाग गई। उसका दिल उसकी छाती में धड़क रहा था, लेकिन चाहे वह कितनी भी दूर भाग जाए, वह हवा में छिपे भय की भावना को हिला नहीं सकी। अध्याय चार, भय की प्रतिध्वनि से प्रेतवाधित।
अपने सपनों को परेशान करने वाले डर की प्रतिध्वनि से परेशान, सारा ने हवेली के काले अतीत के पीछे की सच्चाई को उजागर करने की कसम खाई, लेकिन जैसे ही उसने परित्यक्त इमारत को घेरने वाले रहस्यों में गहराई से खोज की, उसे एहसास हुआ कि कुछ रहस्य कभी भी उजागर होने के लिए नहीं थे। एक ऐसे दुःस्वप्न में फंसी, जिससे वह जाग नहीं सकती थी। सारा को हवेली की दीवारों के भीतर छिपे अंधेरे का सामना करना पड़ता है और उन भयावहताओं का सामना करना पड़ता है जो अज्ञात की गहराई में उसका इंतजार कर रही हैं। अध्याय पाँच, रहस्योद्घाटन। जैसे ही सारा ने हवेली के काले रहस्यों को उजागर किया, उसने इसकी भयावह फुसफुसाहट के पीछे की सच्चाई की खोज की। अतीत के अन्यायों का बदला लेने के लिए एक प्रतिशोधी आत्मा द्वारा भूमि पर एक अभिशाप। यह हवेली जीवित और मृत लोगों की दुनिया के बीच फंसी हुई खोई हुई आत्माओं के लिए एक जेल थी। आत्मा के साथ अंतिम टकराव में सारा को अपने डर का सामना करना पड़ता है और अंधेरे का सामना करना पड़ता है। केवल सच्चाई को गले लगाकर और अभिशाप को तोड़कर ही वह हवेली की पकड़ से बचने और एक बार फिर शांति पाने की उम्मीद कर सकती है।